सब्सक्राइब करें एलपटेल चैनल को और बेल आइकन दबाएं किसानी संबंद जानकारी यूट्यूब पर देखने के लिए नमस्कार खिसान भाई आप सभी काईगो और फिर से सौगत है हमारी यूट्यूब चैनल एलपटेल में आज हम बात करेंगे EDDC टाइप हेड्रोलिक्स की और मीटा हेड्रोलिक्स जो काफी किसान भाईयों ने सुना होगा कि इसमें मीटा हेड्रोलिक्स आती है इसके बारे में थोड़ी डिटेल जानेंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले अगर बात की जाए कि मीटा हीड्रोलिक्स है क्या तो यह एक कमपनी है मेटा हेड्रोलिक्स बनाती है इसके जो पूरा शेयर है वो C&B गूर्प के पास है जादे तर शेयर है आफ्सके पाफिडियों के लाउंग लाकी होती है यह जो company है यह सबसे पहले मतलब हमारे हाँ पर मीटा नाम से आई थी मीटा इंडिया नाम अब अगर देखी जाए कि इसकी डिजाइन क्या है तो यह इटली की एक manufacturing company है जो की design करती है मतलब इटली वाले प्रोडक्स को काफी ज्यादा यह design करती है और इसके जो designing है वह ज्यादा तर इटली से ही निर्धारित होती है और यह जो company है काफी पॉपुलर है कंपनी ने सन 2000 में rocksoft वाली hydraulics लाये तो जो की काफी पॉपुलर है हमारे इंडिया में और उसके बाद 2006 में 3 में थिंडेर धीजे लिए 2respi जो की तीन जैसी है कि एक आती हजार Odyssey तक के लिए दूसरी आती है अपने नए टेक्टर में निकाला है जो अभी नए टेक्टर आ रहा है इनका फॉर्म टेक का आइटम उसमें भी वही आ रहा मतलब फॉर्म टेक ने भी अब धीरे-धीरे लेना चालू कर दिया है कुवेटा के अंदर भी लगभग बुई वाली हेड्रोलिक्स दी जाती है जाइटर के अंदर तो आपको मिली जाएगी आइसर के अंदर मिल जाएगी और जो सौरा 963 की है वो भी ऐसी लगती है जैसे मीटा दोरा हेड्रोलिक बो भी बनाई गई है क्योंकि उसकी डिजाइन मीटा स्टाइल लगती है और मीटा हेडरोलिक्स की खास बाती है कि ये ADDC टाइप की आती है काफी ज़ादा किसान भाईयों को नहीं पता है कि ADDC टाइप की हेडरोलिक्स कैसी होती है तो ADDC टाइप की जो हेडरोलिक्स होती है उसमें एक position control level होता है दुसरा draft control lever होता है position control lever क्या करता है कि आपको जो implement है उसे उठाने और बिठाने के लिए इस्तमाल किया जाता है और जो आपका draft control lever होता है वो draft को fix करने के लिए मतलब इस गहराई के बाद अगर आप नीचे ले जाते हैं तो automatic उपर होना चाहिए या फिर इस गहराई से अगर वो उपर होता है तो automatic नीचे जाना चाहिए इस draft को fix करने के लिए draft lever का use होता है लेकिन किसान भाई क्या करते हैं कि draft lever को तो set कर देते हैं और उस पे जो position lever होता है उसको full down कर देते हैं अगर देखा जाए कि engineering तोर पे कैसा काम करना है तो वो बिल्कुल गलत होता है क्योंकि अगर position lever full down होता है तो आपका डर जो आपने draft set किया है वो सही तरीके से काम नहीं करता है इसलिए जो position lever है उसको क्या करना है आपको की lock system आता है जो हर टेक्टर के अंदर दिया जाता है उसमें जो PC lever और DC lever लिखा हुआ होता है उसमें से जो DC lever है उसको एक निर्धारित जो आपकी लग रहा है कि यहां से sleepage आपके tire की खतम होगी है वहाँ पे उसको fix करना है और PC lever को उसी के बिल्कुल parallel में fix करके lock कर देना है उसके बाद उसे position lever से उपर नीचे करना है मतलब position lever से उठाना है और position lever से बापस वहीं तक down करना है ताकि अच्छा operation हो लेकिन position lever को full down ना करें उससे क्या होता है कि जो draft की problem होती है मतलब जो draft सही से sense करना चाहिए वो कम हो जाता है उसे के साथ मैंने three point sensing बताई है कि तीनो point पर कैसे कैसे अलग-अलग sensing की जाती है मिट्टी के लिए तो उसके लिए मैंने पहले से video बना के रखा आपको जो उपर icon है उससे आ रहा होगा वहाँ से जाकि आप देख सकते हैं काफी अच्छा वीडियो और काफी किसान भायों को पसंद आया था और बागी यही सब डीटेल है मीटा हड्रोलिक्स के बारे में काफी किसान भायों को अक्सर बात आती है कि इसके अंदर मीटा हड्रोलिक्स लगा होता है क्योंकि काफी लोग बोलते हैं उसकी डीटेल पता नहीं होती इसलिए मैं नहीं सोचाए कि ये वीडियो बना के आपको बताए जाए कि मीटा क्या है तो यही सब कुछ है मीटा हड्रोलिक्स के वारे में अगर आपको जनकारी पसंद आए तो इसे लाइक करें और चैनल तो सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद